पानीपत के किले पर सित शहीद एमेल वर्मा पार्क में सोमवार को शहीद एमेल वर्मा सुधार समीती की और से श्रद्धांजली समारो आयोजित किया गया कार्यक्रम में पानीपत उपायुक्त धर्मेंद्र सिंग मुख्याती थी रहे उपायुक्त के साथ शहर के गणमाने लोगों ने पुश्प अर्पित कर उन्हें शद्धांजली दी एमेल वर्मा सुधार समीती ने शहीद एमेल वर्मा की 29 वी पुन्य तिथी पर श्रद्धांजली अर्पित कर उनकी शहादत को नमन किया वर्मा 29 साल पहले आतंकवादियों के हमले में मारे गए थे उन्ही के नाम पर किले पर पार्क का निर्माण किया गया है उपायुक्त ने बताया कि भारतिय प्रशासनिक सेवा अधिकारी एमेल वर्मा आज से 29 साल पहले आतंकवादियों के हमले में मारे गए थे शहीद वर्मा फरवरी 1992 को अपनी पत्नी वे दो पुत्रों के साथ चंडीगर से अपने पैत्रक गाओं ललाहडी जा रहे थे उनके साथ ड्राइवर गनमैन भी थे सभी कार सवारों पर आतंकवादियों ने अंधा धुन गोलिया बरसाई थी इस घटना में वर्मा शहीद हुए थे वे डीडिये के डाइरेक्टर केंद्रिये कृशी मंत्री के व्यक्तिगत सचिव भी रहे वर्मा कॉंग्रेस सरकार के ततकालीन मुख्य मंत्री भजनलाल के व्यक्तिगत सचिव भी रह चुके हैं वर्मा की याद में पानिपत किला चोक पर पार्क बनाया गया है यहां उनकी प्रतिमा लगी हुई है निगम पार्क के लिए चार लाख रुपए मन्जूर किये गए हैं उपायुक्त ने कहा कि शहीद एमल वर्मा ने हरियाना के लिए बहुत से कार्य किये हैं केंद्र में कृशी विवाग में रहते वे किसानों के लिए जो भी काम किये हैं उसे भूल पाना मुश्किल है पानिपत से समान दाता प्रवीन भारतवाज की रिपोर्ट आज उन्हें की श्री एमल वर्मा जी की सरधानजली सबाती आज एके दिन उनको परिवार समीत परिवार सहीत जो है आतकवाज का सिकार होना पड़ा था और उन्हें को आज उनके सहीदी को नमस्षकार करते हैं नमन करते हैं और उनके जिस तरह से उन्होंने किरामी नाचल से पैदा होके और सिर्थ स्थान तक पहुँचे हैं कि आईये तदिकारी के रूप में, मुक्यमंतरी के राजने भी पर्सनल सेक्रेटरी के रूप में और इस जन्ता के बलाई के लिए काम किया है, उनके जिमन से प्रेंद के प कि इनके जीवन से प्रेरना लें और देश के हित के समाज के हितने कारिये परें के इनके जीवन आप मीफ इनके आणा कारिये में और जोटी कर्णा बंके आएंगे जाय के समय कि इनके आदा परें